एंड्रोइट सीखना अब हो गया है और भी आसान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नितने पार्टकास्ट और आपकी तमाम तर कुईरिस का रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बच जाएए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेश सारी मालूमात Only on Android Blind Cafe बहुत बहुत खियर मगदम Android Blind कैफे पर और मैं हूँ आपका दोस्त अमर अली हाजर हूँ आपके लिए एक और बहुती अहम और बहुती बहतरीन पाड़कास्ट लेकर most demanded podcast मैं कह सकता हूँ इसको अब तक कि जी हाँ friends audio editing को लेकर तरह तरह के सवालात आते रहते हैं और अक्सर लोगों ने हमें personally भी और group पर request की है कि उन्हें एक ऐसी application चाहिए जिसमें की mobile से हम हर तरह की audio editing कर सकें तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी ही application introduce कर रहा हूँ अपने podcast के जरिये वो है voice pro जो कि जहां तक मैं समझता हूँ audio editing की field में तमाम application की सरदार है क्योंकि इसमें वो तमाम सारे काम इस अकेली application में हो जाते हैं जिसके लिए कि हमें अलग-अलग कई application से इस्तेमाल करनी पड़ती है rename से लेके recording with playback recording with hand free without hand free mixing फाइल को merge करना cut करना convert करना और उसमें मुखतलिफ तरह के effects डालना जैसे speed उसकी बढ़ाना कम करना pitch उपर नीचे करना tempo कम ज्यादा करना और मुखतलिफ बहुत सारे इसमें functions और features available हैं तो दोस्तों आपकी इस चहीती application के लिए चहीता podcast हाजिर है और ये podcast तीन हिस्सों पर मुश्तमिल है तो आज हम शिरू कर रहे हैं इसका पहला हिस्सा तो आएए हम चलते हैं wise pro की podcast के पहले हिस्से पर wise pro को touch किया मैंने अब मैं इसको open करता हूँ अब ये wise pro open हो गया है तो सबसे पहले हम इसका home screen देख लेते हैं उसके बाद इसकी settings देखेंगे मैं swipe करके दिखाता हूँ आपको left to right swipe कर रहा हूँ मैं ठीक है ये wise pro नाम ये recordings यहाँ पर हम अगर टैप करेंगे तो जो भी recordings हमने कर रखी है या फिर जो भी फाइल recordings में एड की हुई है वो हमें शो हो जाएंगी उन पर फर्दर हम activities कर सकते हैं ये preferences है यानि आप क्या प्रिफर करते हैं सीदा सा मतलब है कि ये settings है इसमें different type के settings है और वो settings आप अपनी जरुवत के हिसाब से बना सकते हैं ये एक blank space है बिलाल यहां पर हमारी file आती है जो हम add करते हैं playback music के तोर पर जब हम अगर playback के साथ कोई recording करना चाहते हैं तो जो music file या कोई भी file playback में हम चला रहे हैं तो वो यहां पर show होगी यह add और remove background बटन यह है add और remove background ठीक है यानि वही background में जो file चलानी है उसको यहां से add कर सकते हैं एड करने का option यहां से मिलेगा और remove भी कर सकते हैं यह record बटन है इस पर double tap करेंगे तो हमारी recording में स्टार्ट हो जाएगे यह add tag है यानि कुछ tags जो हम अगर add करना चाहते हैं अपने recording के साथ तो यहां से कर सकते हैं फिलाल यह disable है इसकी भी exciting होती है तो वहां से इसको करना पड़ता है और बाकि इस वक्त कोई file यहां पर है भी नहीं तो यह disable ही आएगा यह 0 seconds दिखा रहा है हमें यानि या भी कोई recording नहीं हो रही कोई file यहां पर नहीं है तो जाहर है 0 seconds है यह headset तो headset आप जानते है एरफून उसको इस्तमाल में अगर लाते हैं तो यह उसके लिए है अचा दोस्तों यह audilizer है यह मुझे नहीं समझा सका और बाहराल यह हमारे काम का है भी नहीं क्योंकि इस पर टैप करने के साथ ही screen blank हो जाती है और पता नहीं फिर उस पर कुछ रहता भी है यह नहीं यानि टॉप बैक के हिसाब से वह screen blank रहती है टॉप बैक वहां कुछ नहीं पढ़ता और कोई टॉप बैक का sound indication वगरा भी नहीं आता कुछ पता ही नहीं चलता है ऐसा लगता है जैसे phone off हो गया हो यह फाइल का size यहां पर दिखाएगा अगर recording चल रही होगी तो उस फाइल का यहां पर size आएगा जीरो है यह भी खिलाल यह गेन है तो गेन को यहां से आप control कर सकते हैं यानि आप जो recording कर रहे हैं तो कितनी गेन करना चाहते हैं उसकी आवाज अगर और बढ़ाना चाहते हैं अपने फाइल के आवाज कितनी रखना चाहते हैं जो भी आप recording कर रहे हैं उसके लिए यह 0 decibels यानि 50 परसेंट तो 50 पर यह 0 decibels होता है और 50 परसेंट से नीचे लाएंगे तो यह decibels माइनस में आना शुरू हो जाएगा और 50 परसेंट से उपर ले जाएगे तो यह प्लस में आना शुरू हो जाएगा तो यह प्लस में आना शुरू हो जा तो अभी यहाँ पर कोई file है ही नहीं तो यह तो disabled हो नहीं है बस अब यह यहाँ पर finish हो गई है voice pro की home screen तो अब हम चलते हैं voice pro की settings पर ठीक है तो settings के लिए इसका option है preferences top right पे जहां time आता है उसके ठीक नीचे ही आता है अगर आप direct touch करना चाहें otherwise swipe करके भी इसको ढूणने जा सकता है ठीक है यह मैंने देखा time के ठीक नीचे आ रहा है अब मैं इसको open करता हूं यह open हो गया है अब देखिए यहाँ पर different different settings है यह देखे अब यह खुद ही बोले है settings यह मोबी help है यह तो कुछ काम का नहीं है इसको आप छोड़ दे इसमें कुछ नहीं है यह है audio settings ठीक है इसमें दिखाता हूं मैं आपको actually मैंने अपनी settings नहीं बिगाड़ी क्योंकि फिर problem हो जाती है कई बाट disturbances हो जाते हैं हम जो setting चाहते हैं और नहीं हो पाती भूल भी जाते हैं तो मैंने settings जो जरूरी जरूरी settings है या मुझे जो जरूरी लगती है वो मैंने कर रखी वो मैं आपको दिखाता हूं बाकि आप अपने हिसाब से उसमें change कर सकते हैं जो आप चाहें उसको change कर ले यह मैंने इसको open कर दिया है मैं left to right ही swipe कराऊं friends audio settings यह इसकी heading है ठीक है यह audio format चूज करने के लिए यहां से आप किस format में अपनी recording रखना चाहते हैं वो यहां से चूज करेंगे इसमें बहुत format हैं बेपना format हैं मैं सारे नहीं दिखाऊंगा वो आप खुद देखिएगा लेकिन मैं इसको open करके दिखाता हूँ आपको open किया इसको audio format चेक MP3 में चेक कर रखा इसको अब यह एक बटन आया manage more format इस पर डबल टैप करेंगे तो फिर और बहुत सारे format मेरे चलसे से तकरीबन 80 से उपर format हैं इसमें तो मैं उनको open नहीं करूंगा मैं अब यहां से back जाता हूँ ठीक है यह पहले वाला तो हमने देख लिया था यह दूसरा है यह है custom settings का तो यह कह रहे हैं कि custom settings आप इस्तमाल कर सकते हैं यानि एक तो default setting होती है custom settings जो हम बनाते हैं तो कुछ extra settings है यह यह आप बना सकते हैं अगर आपके default settings है या जो तरह की settings available है उनसे अगर आपकी recording ठीक नहीं आती है, आपको कुछ प्रोबलम हैसुस होती है, तो अपने सेटिंग्स को यहां से आप कस्टमाइज कर सकते हैं, मैंने इसको नोट चेक कर रखा है, इसको जरूर ही है कि आपका सेट भी इसको सपोर्ट करें, हर सेट पर यह सपोर्ट अब नहीं होती, नीचे एक अथन भी मिलेगा इसमें, जो आपको बताएगा कि आपके सेट पर यह सपोर्ट करती है, नीचेड पिर बताएगा क्या वो चेक करेगा वहाँ चेक करने का option होगा अभी दिखाता हूँ मैं आपको तो वो चेक करेगा आपके device को कि ये custom settings आपके device पर काम करती है ये ने करती है तो ये सारी disabled मिलेंगी आपको मैं अभी चेक कराता हूँ आपको ठीक है audio source तो audio source आप चेंज कर सकते हैं ये sample rate इसको भी change कर सकते है ये audio channels ये कैसी quality आप रखना चाहते है high low अब ये disabled नहीं है ये भी disabled नहीं है तो इसमें हम high check कर देते हैं audio channel audio channel disabled ठीक है ये disabled है ये सारी यहां तक कस्टमाइज करने वाली थी तो आप चाहें तो इसको एक बार enable करके कस्टमाइज के कस्टमाइजेशन को और इन सेटिंग्स को अपने मताबक सेटिंग बना भी सकते हैं और उसके बाद अगर आपको दिक्कत आए तो फिर से आप इसको अंचेक कर दें कोई से फरक नहीं पड़ता तो अब यहां पर जो है मैंने अपने हिसाब सेटिंग जो की है वो दिखाता हूँ आपको यह मैंने हाई पर ही रखा होगा जाहरे देखता हूँ मेडियम कॉलिटी टेन और फिर यह 44 परसेंट इसको आप 44 परसेंट को पढ़ा सकते हैं जितना चाहे तो यह हाई पर भी आ जाएगा यानि अभी यह मेडियम पर ही है खर इसको हम नहीं छड़ते यह आप जब करें तो तो तज़र्व करिएगा यहां से आप बिट रेट सेट कर सकते हैं अपने रिकॉर्डिंग की इसको ओपन कर दिया 32 kbps human voice यह टेलिफून क्वालिटी आईगी 64 में जैसे टेलिफून पर बात करते हैं यह cd-rom से थोड़ी हल्की होगी cd-rom जैसी क्वालिटी आईगी 96 पर अच्छा यह स्टेंडर्ड क्वालिटी जो MP3 की होती है 128 इसी को हम लोग maximum यूज करते हैं और यह बहतर होती है cd-rom क्वालिटी होती है तो इसको मैंने चेक किया हुआ है अब इससे भी अच्छी क्वालिटी हो जाएगी अगर 256 पर कर लेंगे आप तो डीवीडी की जो क्वालिटी होती है वह क्वालिटी मिले ही रिकॉर्डिंग की लेकिन फिर यह कि जब हम अगर क्वालिटी का यह साइज बढ़ाते हैं तो पिर हमारी फाइल का साइज भी रिकॉर्डिंग वगरा की जाती है कोई मेजिक वगरा कोई गाना वगरा उस तरह से रिकॉर्ड करना है प्रोफेशनल यूज के लिए तो उतना तो हमें जरूवत होती नहीं यहां तक है 320 तक तो मैं इसको भी कैंसिल करता हूँ यह हो गया यह हो गया इसको आप डिसेबल भी कर सकते हैं तो फिर डिसेबल करने सी यह होगा कि फिर वह आटोमेटिक गेन नहीं करेगा फिर आपको सेटिंग बार बार करने पड़ेगी उसमें जितना भी रखना पड़े रखना चाहते हैं और यह एक्चुली है जो लोवर वर्जन है उनके लिए है वो नहीं इन सेटिंग्स को नहीं पकड़ पाते हैं या उसमें कमफेटबल नहीं होती है यह सेटिंग्स तो उनके लिए यह है टू पॉइंट वन एंडॉइट तो वो सब तो खतम ही हो चुके अब इतना है ही नह तो यह option viral हम लोगे use का है नहीं यह advanced है अब यह है कि जब आप कोई file को convert कर रहे है mp3 में तो उसका bit rate क्या होने चाहिए वो तो recording वाला था जो उपर दिखा है और यह है conversion के लिए तो convert करते हुए जो bit rate होने चाहिए वो आप यहां से set कर सकते है उसी तरह से है 32, 64, 96 यह भी मैंने जो है 128 रखा हुआ है इसको भी मैं cancel करता हूँ देखें यह last option आया अगर आप custom settings बना रहे हैं तो जाहर है यह आपको disable नहीं मिलेगा यह enable मिलेगा और यहां से आप जब आप चेक करेंगे तो वो आपके device को चेक करेगा कि यह custom settings आपके यहां possible है यहां नहीं है ठीक है तो यह वाला option यह यहां पूरा हुआ अब मैं वापिस जाता हूँ हमने देख लिया है यह हो गया अब second setting है यह spectrum तो इसमें मुझे बहुत जादा नहीं समझ आई है settings उतनी क्योंकि मैं उतना technically strong नहीं हूँ बाहराल जो जो मुझे अपनी जरुवत की लगी है वो मैंने setting की है और आप अपने ability, capacity, capability के हिसाब से इनकी settings कीजिए और भी मजीद जो आपको चाहिए बाहराल मैं दिखाता हूँ फिर भी आपको यह sample rate है frequency range बढ़ाने के लिए तो इसको आप जितना चाहें रख सकते हैं 8000 globe hertz है कितना 16 और कितना है 24 ऐसे कुछ है sample rate, sample rate, 8004 kHz in list ठीक है 8000 यानी 4 kHz, 16000 यानी 8 kHz, यह 11 kHz, यह 24 kHz पर मैंने set किया है 4410 तक कि हमारी जो frequency range है वो अच्छी आनी चाहिए और यह highest है इसमें ठीक है यह sample rate हो गया यह block size है, यह larger is slower but finer के जाहरे बड़ा है तो थोड़ा slow होगा लेकिन जो है वो बहतर होगा तो input का block size क्या होने चाहिए वो यहां से आप set कर सकते है यह देखें इसमें मैंने 256 रखा हुआ है तरकि यह block size में और भी थोड़ा finer आए और भी अच्छा input जाए तो input के लिए थोड़ा block size बड़ा रखा है तो recording का तो हमने 128 रखा है लेकिन block size में यह 256 रखा है तकि अच्छा input जाए हमारा यह इसलिए नहीं रखा किसको रखेंगे तो फिर जाहर बहुत और भी जादा slow हो जाएगा तो time consuming viral है और space consuming भी है 1024 samples cancel button out of list 1024 तक है यह तो आप देख लें जो आपको बहतर लगता है आप और रख सकते हैं इसको भी cancel करता हूं यह है window function तो spurious जो आवाज में वगरा है noises है उनको control करने के लिए है यह देखेंगे no windowing यह मैंने नहीं छेड़ा है blackman Harris ही लगा हुआ है default में क्यूंकि मुझे नहीं पता कि यह इससे क्या होने वाला है इसको मैं cancel करता हूं इसमें मुझे कुछ नहीं पता है यह है decimation तो इसमें भी मैंने change नहीं किया default में रखा हुआ है process all process one and two यही check है process one and three process one and four इतने है यह इसको भी back करता हूं यह histogram है कुछ यह भी मैं मुझे नहीं वालूं क्या होता है बहराल आप देखें इसमें यह fast में लगा हुआ है slow तो default fast में आया है हमने इसको छेड़ा नहीं अचा यह इसमें है instruments visualization तो अब आप इसमें चूज कर सकते है instruments क्या दिखने चाहिए यानि screen पर instruments दिखने चाहिए नहीं दिखने चाहिए या क्या दिखने चाहिए इसको भी मैंने default में रखा हुआ है क्योंकि audio हम इससे करते नहीं अच्छा फ्रेंट्स यह display settings है इसमें एक दो setting है हमारे काम की यह screen orientation आप कैसा रखना चाहते हैं यानि screen को rotate होना चाहिए नहीं होना चाहिए तो हम तो rotate पर रखते नहीं है देखते हैं यह system default portrait landscape user preference device orientation इसमें आप portrait भी रख सकते हैं तब भी वही बात होगी और device orientation भी वही बात होगी लेकिन device orientation का मतलब यह है कि अगर जिस भी चीज से orientation से related कोई भी setting आपके device से कहीं से control हो रही है तो यह उसी को follow करेगा जैसा कि हमने अपने device की setting जो accessibility है वहां से portrait को off किया हुआ है वो sorry landscape को off किया हुआ है तो portrait पर ही phone रहे तो जहरे यह portrait पर ही रहता है उसी को device को follow कर रहा है तो इसलिए इसको भी change करने की कोई खास ज़रुवत नहीं है यह हो गया है अब देखें यह देखें यह देखें यह देखें कीप device awake while app is running और warning यह है कि आपके battery खर्च होगी जाहर सी वाता है अगर device चलता रहेगा तो battery तो खर्च होगी लेकिन इसको रखना है इसलिए ज़रूरी है कि अगर आप recording करते हैं और कहीं कुछ description दे रहे और आपके screen time out कम है और description देते देते कुछ time लगा तो screen off हो जाती है तो जहरे वो screen on और off के भी recording उसमें आती है तो problem कुछ नहीं है मगर disturbance तो होता ही है तो इसलिए इसको मैंने फिलाल on किया हुआ है यह debug settings है तो इसमें भी कुछ debugging वगरा का है तो आप देखें show performance stats यानि जो भी activity चल रही है उसकी performance क्या है वो show होती रहे तो इसको भी मैंने चेक किया हुआ है तो friends इसमें इतनी ही settings थी इसको वापस करते है यह हो गया है अब थर्ड है UI settings यानि जो system के अंदर की settings है system से जिनका तालुक है इनको देखते हैं आप यहां से फुल स्क्रीन पर रख सकते हैं application को यह initial screen है यह main screen पर news sticker जो हाइड करने के लिए है यह एक option इसमें अच्छा है कि अगर आप वाइस प्रो से recording कर रहें तो जैसे ही आप recording का button प्रेस करेंगे तो आप वाइस प्रो से बाहर निकल के सीधे home screen पर चले जाएंगे अगर इस option को चेक कर दें और नहीं चेक करते हैं तो फिर आप वाइस प्रो में ही रहेंगे तो उससे यह है कि जैसे हम अगर कुछ podcast बनाते हैं या कोई recording करते हैं तो जाहरा में एक activity करनी ही पड़ती है फिर home button दबाके फिर home screen पर जाना पड़ता है recorder से बाहर तो अगर यह चेक रहे तो आप को यह सीधे recording स्टार्ट हो जाएगी और आप वाइस प्रो से बाहर निकल जाएंगे यह देहां दीजिए minimize voice pro on recording record start तो जाहरे कि voice pro minimize हो जाएगा या आप home screen पर चले जाएगे बैने इसको not check किया हुगा फिलाल यह है pause on call अगर call आ जाए तो आपके recording जारी रहनी चाहिए या stop हो जानी चाहिए या pause हो जानी चाहिए तो इसको भी check कर दिया है और यह check ही बहतर है क्योंकि call आ जाए तो आपके recording खराब ना हो वहीं के वहीं वह पॉस हो जाएगी यह इसको आप चेक रख सकते हैं कि जैसे ही आपके recording पूरी हो जाए तो आपको वह एक dialogue दे कि आप फाइल का नेम अपना रखें या फिर अगर इसको not check रखेंगे तो वह वाइस प्रो की फाइल बना देगा default में वी पी फिर उसका एक नंबर आएगा फिर date और उसका size वगरा और या फिर आप खुद चाहते हैं उस फाइल का कुछ नाम अपनी मरजी से रखें तो आप इसको चेक रखें तो फिर यहां से वो चेक करने के बाद आपको फिर option मिला करेगा जब भी आपकी recording पूरी होगी यह help tips tricks के लिए है कि जो कुछ messages या छोट छोटे notifications आते हैं आप जब activity परफॉर्म करते हैं कि आप ऐसा करें तो ऐसा होगा वैसा करें तो ऐसा होगा जो normally आपको कहीं मिलती नहीं है कही setting में या कहीं भी वैसे नहीं होते options कुछ tips होती हैं तो वो आपको आती हैं यहाँ पर लेकिन उन से recording में disturbance बहुत होता है तो इसलिए उसको recording करने के लिए तो बंद करना ज़रूरी है बाकि दूसरे काम अगर कर रहा है आप तब हाँ ठीक है इसको on करके आपको हर के जगहा पर कुछ tips tricks यह बता देता है अलग स कि आप क्या क्या कर सकते हैं क्या करना चाहिए तो उसी में फिर एक got it का button भी आता है तो got it कर देंगे तो जो message आता है notification वो हट जाता है वहां से और फिर यहाँ नीचे एक option भी अगर आपने इसको not check कर दिया है और आप चाहते हैं कि वो सारे messages मुझे दुबारा मिलें तो इ सारे got it जो हैं वो reset हो जाएंगे और फिर से वो सारे messages आपको मिलेंगे यह देखें तो यह help tips होती हैं help tips होती हैं तो इसको reset आप यहां से कर सकते हैं यह privacy icon है notification में आता है कुछ देखने दिखाने से मुतालिक है कुछ robotic icon बनके आ जाता है अगर आप इसको check कर दें लेकिन आप इसको check कभी कीजिएगा नहीं मैंने एक बार किया था तो phone में कुछ problem आने लगी थी हैंग अगर होने लगा था तो मेरे खाल से यह हर phone पे शायद comfortable ना होगा आप इसको screen light को on रखना चाहते हैं आफ रखना चाहते हैं wise pro के दोरान यह उसके लिए हैं आपकी मरजी आप इसको check रखें या not check रखें यह देखें यह जो tag का button वहां पर home screen पर था तो उसकी setting का मैंने जो जिक्र किया था वो यह है अगर यहां से इसको हम check कर दें तो आपको वहां recording के दोरान ही option मिल जाएगा tag note लगाने का और यहां से नहीं check रखते तो फिर वो disable वहां पर आता रहता है तो वो भी हमारे लिए उतनी important चीज़ा नहीं होती लेकिन बाहराल जो लोग tag note लगाना चाहते हैं और recording के साथ ही लगाना चाहते हैं तो फिर वो इसको check करके रख सकते हैं यह job finish करने पर आपको sound notification में आना चाहिए यानि जो ring होती है या sound होती है बीप वगारा जो आती है उसके लिए है कि notification जब आएगा तो sound भी उसके साथ आने चाहिए यह vibration का है कि जो notification आपके पास आए किसी भी job finish होने पर तो vibration होना चाहिए या नहीं होना चाहिए क्या रखना चाहते हैं, आप साउंड रखना चाहते हैं, वाइबरेशन रखना चाहते हैं, या दोनों रखना चाहते हैं, या दोनों वैसे कुछ भी नहीं रखना चाहते हैं, वैसे हमारा तो टॉक बैग भी अनाउंस कर देता है, जॉब इस फिनिश्ट, ये उसके लिए हैं मिक्सिंग करते हैं या फाइल कनवर्ट कर रही होते हैं तो उस टाइम पर जो नोटिफिकेशन आता है उसके लिए दोनों आप्शन्स हैं तो इसकी भी ये भी पूरे हो गए आप्शन्स अब देखते हैं आई यो सेटिंग्स देखें ये रिकॉर्डिंग फोल्डर की लोकेशन है तो ये चेंज होती नहीं है हाला कि इसमें इन्होंने दिखाए हुआ हो सकता है आगे चलके ये लोग इसको इंपरूव करें लेकिन जो लोकेशन सेट है रहती वही है ये चेंज नहीं होती ये वाली है एक बार देखते हैं इसको उपन करके हाँ ये यहां से चेंज होती है सॉरी वो स्पेस वाला था जिस पे मैंने क्लिक कर दिया था वहां से नहीं हो रहा था तो ये बिल्कुल चेंज हो जाएगी ये से यहां से आप कोई भी फोल्डर दूसरा सेलेक्ट कर सकते हैं ये कहरे के आपके नई इस जो है स्क्रीन पर यहां से अगर आप OK कर दें तो एक दूसरी इसकी नहीं आएगी वहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं अपना फाइल कोल्डर वगरा वहाँ पर आएंगे जाहरा लेकिन जो भी फाइल अभी तक स्टोर हैं आपकी वो जहां हैं वही रहेंगे वो चेंज नहीं होगी तो हम इसको चेंज ही नहीं करेंगे फिलाल इसको हम कैंसल कर देते हैं ठीक है ये स्पेस जो अवेलेबल है सब पूरे रिकॉर्डिंग के लिए वो दिखा रहा है मेरे इंटरनल मेमोरी में कितनी जगा है ये बैक अप फाइल फॉल्डर कितने आप बैक अप फाइल फॉल्डर रखना चाहते हैं ये यहां पर आप सेट कर सकते हैं ये आप इसको अगर सेलेट कर दें तो बैक अप जो भी बनते जाएंगे तो डिलीट होते जाएंगे यह कॉपी के लिए है कि जो भी फाइल्स आप इंपोर्ट करते हैं अपने इसमें वाइस प्रो में तो उनकी क्या आप बैकप कॉपी रखना चाहते हैं या टैंपररी यूज करने के लिए इंपोर्ट कर रहे हैं तो अगर आप इसको सेलेक्ट रखेंगे तो उसकी फिर बैकप भी क्रियेट हो जाएगा यह है बैकप रिकार्ट्स प्रायर टो अपलाई यानि निव एफेक्ट्स यानि आप कुछ भी नया एफेक्ट अगर किसी फाइल पर लगा रहे हैं कोई भी फाइल को चेंज कर रहे है कोई एफेक्ट उसमें डाल रहे हैं तो क्या आप चाहते हैं कि आपका जो ओरिजिनल फाइल है उसका एक बैकप सेव रहे है तो आप इसको चेक रखें वरना जो आपकी ओरिजिनल फाइल है वही चेंज हो जाएगी तो इसको आगर चेक कर देंगे तो आपके पास उसकी ज आएर हो जाएगी जो BFFs डाने होंगे इसको मैंने चेक किया हुआ है इसको तो नोट चेक ही रखना है कि अगर किसी और मेडिया यह जो हमारा मेडिया है तो यह किसी दूसरे अप्लिकेशन में दिखाई देना चाहिए नहीं दिखाई देना चाहिए तो दिखाई देना चाहिए वरना फिर इसके साथ अगर हमारी कोई रिलेटिव एक्टिविटी है किसी और एप्लिकेशन से मसलान फाइल मैनिजर वगरा से तो हम पिर इसको कैसे ऑपरेट कर पाएंगे तो बाराल आप्शन दिया है उन्होंने आप चाहें तो इसको हाइड भी रख सकते हैं यह बैटरी मॉनिटर है कि आपकी अगर तीन परसेंट तक बैटरी आ जाएगी तो फिर आपकी रिकॉर्डिंग किसी भी हाल में अपने आप स्टॉक हो जाएगी अगर इसको चेक कर दिया और यह बहतर है ताकि ऐसा नहों कि हम रिकॉर्डिंग करते रह जाए और फून बंद हो जाए यह भी यहां मैंने पूरे होगे हमारे अब देखते हैं यह फ्रेंट वाइस टू टेक्स्ट है तो इसमें फीचर है कि आप वाइस टू टेक्स्ट भी कर सकते हैं तो इसमें दो तीन ही है वैसे सेटिंग यह तो आप जानते हैं उन्हें वाइस टू टेक्स्ट के लिए जाहर है यह दो तीन अफ्चन्स होते हैं एक लेंगविज यहां पर आपको सेट करने पड़ेगी यह स्पीच सिंथिसाइजर लेंगविज यहां पर सेट करने पड़ेगी जो इंटरनल आपकी जो वाइस Speech Synthesizer यूज़ करना है आपको तो वो यहां से आप सेट करेंगे यह Advanced में यह तो मैंने Not Check रखा हुआ है तो कि यह मुझे नहीं वालू Algorithm का मामला है यह Highly जो Technician लोग है वो करेंगे तो अब यह Voice to Text अच्छा दोस्तो इसमें Call Recording का भी आप्शन है वाइस तो टेक्स्ट का भी आप्शन है तो यह है Call Recording की कुछ सेटिंग्स यह देखें यह Enable Call Recorder इसको Disable किया हुआ है मैंने इसको चेक नहीं किया हुआ तो जाहरे यह Disable है यह इसमें सब Disable मिलेंगे आपको क्योंकि मैंने इसको चेक नहीं किया हुआ यह आप लोग अगर यूज करेंगे तो यह सारे Enable हो जाएंगे Options और फिर इसमें से जो भी आप बहतर समझे उसको आप इसको आप इस्तेमाल कर लें तो क्या आप चाहते हैं कि यह जब भी फून आपका स्टार्ट हो तो आपके Call Recording की जो सर्विस है वो Automatik पर On होने वाली हो जाए यह उसके लिए है यह Audio Source है तो इसमें अगर स्टेंडर्ड काम नहीं करता है तो आप अपनी मर्जी से जो भी Available होने मैं से कोई दूसरा Choose कर सकते है इसका भी Sample Rate आप चेक कर सकते है कितने Sample Rate में रिकार्डिंग चाहिए आपको Call Recording की बात यहां पर हो रही है Audio Channel आपको कितने या कौन कौन से यूज़ करने है उसके लिए है यह Call Recorder File Name Choose the Format of Call Recorder File Name अब यहां पर आप Format सेट कर सकते है कि जो Call Recording होके जो आपकी फाइल आ रही है उसका Format क्या होने चाहिए जैसे AMR होता है MP3, AOC है क्या है वो जी जी वगरा तो आप यहां पर वो Format सेट कर देंगे तो आपकी जो Call Recording होगी अगर आपके फून में Call Recorder नहीं काम करता properly या कोई problem आती है तब आप इस option को इस्तिमाल कर सकते है फिक्स करने के लिए है यह यह कोई problem होगी तो यह उसको यहां से fix कर देगा यह है कि privacy के लिए है आपकी कि आपने जो Call Recording की है तो वो सिर्फ एर पीस में ही चले openly अगर कोई चला के सुनना चाहे तो फिर वो नहीं चले गी अगर यहां से आपने इसको चेक कर दिया है तो यह तो advanced है यह still in alpha release ऐसे वो कह रहा है तो इसकी कोई guarantee नहीं है काम कर भी सकता है नहीं भी कर सकता है इसके अंदर जो भी settings है तो इसको हम नहीं open करते यह तो आप समझी रहे है backup your recordings तो आप अपने recordings को email dropbox वगरा पर backup कर सकते अगर यहां से आप इसको configure कर देंगे on करके फिर वो अपना सारव वो detail वगरा configure कर देंगे तो फिर आपकी जो files है वो automatic backup होती रहेंगे आपके आपके वी email के जरीए जो है जाहर सीवाती email से आपका अकाउंट कन्फिगर रहता है तो वो आपके dropbox और drive पर वो backup होती रहेंगे आपकी recording files यह extend your voice pro यहां से आप जो plugins special specific plugins यानि किसी भी activity के लिए function के लिए आपको जो भी plugin चाहिए वो इस option को यूज़ करके आप खरीज सकते हैं यहां से आप Google Plus से कनेक्ट हो सकते हैं तारेक्ट वहां पर आप voice pro वाले आपको मिलेंगे वहां discussions में आप participate कर सकते हैं यहां से सारी चीज़ें अब जो आने वाली हैं या आगई हैं Google Plus वगरा की यह मेरे खाल से तो अगर आप जब legal version यानि खरीदा हुआ इस्तमाल करें उस वक्त ही बहतर होगा purchased में ही बहतर होगा बाकि crack वाले इन features को ना यूज़ करें तबी बहतर है क्योंकि वहां पर तो फिर जाहर है वो लीगलिटी में बात होगी और वो फिर वाइस प्रो की जो डेवलपर होगरा हैं वो भी वहां पर होते होंगे मेरा जहां तक अंदाज है तो वहां आपकी लीगलिटी होना ज़रूरी है यह वाइस प्रो फेस्पुक पेज भी है इसका यह ट्वेटर का भी पेज है इनका यह क्लाउड की सेटिंग्स यहां से आप कर सकते हैं वो सब मैं नहीं करता है अब यहां से आप इसको रेट कर सकते हैं और रेट करने पे आपको कुछ Ginaet प्लग- इंस भी बनी मिल सकती है और यह है गूगल फ्लस फइन लास्ट वाला जाने के यहां से आप इसको शेयर कर सकते हैं किस्वें इसको उभ्लोगॉ almost up that है यहां से आप कुछ टिटोरियल्स वगरा देख सकते हैं लेकिन वो कुछ काम के नहीं है फ्रेंड्स आडियोज तो हैं वो यूट्यूब के हैं मेरे खाल से और वो डिमांस्टेशन उनमें प्रॉपर नहीं है वो या नहीं साउंड नहीं है आपको तो सिर्फ उसमें मीजिक की मीजिक सुनाई देगा बाकि सब कुछ उन्होंने या तो करके दिखाया है या फिर टेक्स्ट में लिखा है हमें पता नहीं है लेकिन आडियो डिस्क्रिप्शन उसमें नहीं मिलता तो वो तो हमारे काम के टिटोरियल्स नहीं है तो इसी के साथ ये सेटिंग्स का पॉर् इस तरह से हम सेटिंग्स अपनी मैनेज कर सकते हैं जो भी हमें चाहिए और सेटिंग्स के बाद हम अब वापस चलते हैं यहां से इसके साथ ही हमारे वाइस प्रो की पॉड़कास्ट का पहला हिसा यहां पूरा होता है और इसके बाकी हिससे सुनने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करने ताके आपको इसका नोटिफिकेशन मिल सके और अगर आपको यह पॉड़कास्ट पसंद आई तो दोस्तों को अपने गुरुप्स पर जरूर शेयर कीजिए ताके और लोग भी इन पॉड़कास्ट का इन वीडियो का पाइदा उठा सकें तो कमर अली को अब दीजिए अजाज़त और आप सुनिए एंडॉड ब्लाइंड के एफ़े पर बाकी तमाम पॉड़कास्ट थैंक प्रक्यो धन्यवाद पॉस्क्राइब और बन चाहिए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेर सारी मालूमात ओनली ओन एंडॉड ब्लाइंड के एफ़े